So hey guys welcome back to the new video. तो गाइस आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं एक ऐसी बाइक जो कि गाइस 150cc SEGMENT की सबसे बेस्ट और सबसे सस्ती बाइक है। और आज की डेट में यार इंडियन मार्केट में इससे सस्ती और इससे अच्छी बाइक इंडियन मार्केट में यार है ही नहीं। तो चलिए जानते हैं वो कौन सी बाइक है। तो गाइस आपने बाइक तो देख ही लोगी। तो हाँ गाइस वो बाइक है Suzuki Gixxer SF और ये बाइक आती है 150cc इंजन के साथ। और यहाँ पर बात करूँ इस बाइक के प्राइस के बारे में तो इस बाइक का इंडियन मार्केट के अंदर वन लाख थर्टी सेवन थाउजेंड के आसपास का एक्स प्राइस है। और इस प्राइस पॉइंट में यार आज के समय में कोई भी बाइक नहीं है जो गाइस इस लेवल की इंजन रिफाइनमेंट और ऐसे फीचर बाइक में प्रोवाइड कर रही है। बाकी अगर बात करें लुक्स के बारे में तो यहाँ पर गाइस इस बाइक की जो लुक्स है वो काफी ज्यादा शानदार है। और आज के इस वीडियो में हम आपके साथ इस बाइक के बारे में हर एक चीज शेयर करने वाले हैं, जैसे कि क्या आपको उस बाइक से टॉप स्पीड मिलती है, क्या इस बाइक की माइलेज है और यहाँ पर सिटी राइड के लिए आपको उस बाइक को परचेज करना चाहिए या नहीं। तो गाइस वीडियो काफी ज्यादा मजेदार होने वाली है। और गाइस अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। तो चले गाइस अब बिना आपका समय गवाए वीडियो करते हैं जल्दी से शुरू। तो ये रही हमारे सामने Suzuki Gixxer SF और ये बाइक आती है 150cc इंजन के साथ। और गाइस यकीन मानिए ये वाली जो बाइक है वो इंडियन मार्केट में सबसे सस्ती और सबसे अच्छी 150cc की फुली फेरेड स्पोर्ट्स बाइक है। यहाँ पर बात करें इस बाइक के प्राइस के बारे में तो भी इस बाइक के इंडियन मार्केट के अंदर प्राइस चल रहा है वन लाख थर्टी सेवन थाउजेंड और ये वाली बाइक आपको वन लाख फिफ्टी फाइव थाउजेंड के आसपास की ऑन रोड प्राइस पर देखने को मिल जाती है। और जो ऑन रोड प्राइस है वो गाइस आपका स्टेट टू स्टेट वेरी करता है। और यहाँ पर बात करें इस बाइक के कलर ऑप्शन के बारे में तो ये बाइक आपको देखने को मिलती है तीन कलर ऑप्शन के साथ। जो पहला कलर ऑप्शन है वो है ग्लोसी स्पार्कल ब्लैक, जो कि गाइस आप अपनी स्क्रीन के ऊपर अभी देख रहे हो। सेकंड कलर है मेटेलिक ब्लू और थर्ड कलर है पर्ल मीरा रेड। और आपको इन तीनों में से कौन सा कलर बढ़िया लग रहा है ये तो आपको हमें जरूर comment करके बताना है। तो चलिए गाइस बात करते हैं इस बाइक के लुक्स के बारे में। तो यहाँ पर गाइस फ्रंट से इस बाइक के लुक कुछ ऐसी है जो कि काफी ज्यादा शानदार है। यहाँ पर आपको फ्रंट में एलईडी हेडलाइट देखने को मिलती है जो कि गाइस बहुत लो और हाई बीम पर वर्क करती है। और यहाँ पर आपको डीआरएल लाइट्स इस मॉडल में देखने को नहीं मिलती। इसके अलावा गाइस आपको उस बाइक का फ्रंट लुक कैसा लग रहा है ये आपको हमें जरूर comment करके बताना है। और यहाँ पर आपको हेलोजन बल्ब इंडिकेटर देखने को मिलते हैं फ्रंट और रियर में। बात करें इस बाइक के सस्पेंशन सेटअप के बारे में तो यहाँ पर गाइस आपको उस बाइक के फ्रंट में टेलीस्कोपिक फॉक सस्पेंशन देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा अगर बात की जाए इस बाइक के ब्रेक सेटअप के बारे में तो यहाँ पर गाइस आपको 266 mm की फ्रंट में डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर गाइस आपको सिंगल चैनल एबीएस इस बाइक में देखने को मिल जाता है। बाकी अगर बात करें इस बाइक के टायर साइज के बारे में तो यहाँ पर गाइस आपको उस बाइक के फ्रंट में 110 mm सेक्शन का टायर देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर आपको फ्रंट में 17 इंच का इस बाइक में व्हील देखने को मिलता है। और यहाँ पर गाइस आपको काफी सुंदर अलॉय व्हील का डिजाइन इस बाइक में देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर गाइस आपको ट्रांसपेरेंट विंडशील्ड दी गई है, जो कि बाइक के डिज़ाइन को काफ़ी ज़्यादा एरोडायनेमिक बना देती है। यहाँ पर बात की जाए इस बाइक की साइड प्रोफ़ाइल के बारे में तो कुछ इस तरह की इस बाइक की साइड प्रोफ़ाइल है। यहाँ पर आपको Gixxer sf की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है और यहाँ पर जो कलर कॉम्बिनेशन इस बाइक में दिया गया है, उसकी लुक मेरे को काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगी और आपको उस बाइक की लुक कैसी लग रही है तो ये तो आपको हमें प्लीज़ comment करके बताना है। यहाँ पर बात की जाए इस बाइक के इंजन के बारे में तो आपको उस बाइक के अंदर 155cc single cylinder four stroke two valve air cooled engine देखने को मिलता है और ये जो इंजन है वो 13.4 पीएस की मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है और यहाँ पर आपको उस बाइक से 13.8 न्यूटन मीटर का मैक्सिमम टॉर्क देखने को मिल जाता है। इसके अलावा यहाँ पर आपको उस बाइक के अंदर फाइव स्पीड गियर बॉक्स देखने को मिलता है, बारह लीटर का आपको उस बाइक के अंदर फ्यूल टैंक देखने को मिलता है। और यहाँ पर बात की जाए इस बाइक के कर्व वेट के बारे में तो इस बाइक का 148 केजी का कर्व वेट हमें देखने को मिल जाता है। और वहीं गाइस अगर बात की जाए इस बाइक की टॉप स्पीड के बारे में तो ये वाली जो बाइक है वो आसानी से 125 किलोमीटर पर आवर के आसपास की टॉप स्पीड गेन कर लेती है। और वहीं अगर बात करें इस बाइक की माइलेज फिगर के बारे में तो गाइस आप इस बाइक से आसानी से 40 से लेकर 45 किलोमीटर पर लीटर के आसपास की जो माइलेज है वो आसानी से अटेन कर लेते हैं। और यहाँ पर आपको उस बाइक में कुछ इस तरह के हैंडल बार पे स्विच देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पर गाइस आपको टॉप में पास स्विच देखने को मिलता है, उसके नीचे आपको लोअर हाई बीम का स्विच देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर गाइस आपको लेफ़्ट राइट इंडिकेटर का स्विच देखने को मिलता है और उसके नीचे आपको हॉर्न का स्विच देखने को मिल जाता है। बात करें इस बाइक की कीज के बारे में तो कुछ इस तरह की कीज आपको उस बाइक के अंदर देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर गाइस अब इस बाइक के जो इलेक्ट्रॉनिक कनेक्शन है वो नए हुए हैं, बट यहाँ पर कंसोल की बात करें तो यहाँ पर आपको फुली डिजिटल कंसोल इस बाइक के अंदर देखने को मिल जाता है। और कंसोल की जो लुक है वो गाइस आपको कुछ इस तरह की देखने को मिलती है। बाकी यहाँ पर आपको राइट हैंड साइड के हैंडल बार पे इग्निशन ऑन ऑफ़ का स्विच देखने को मिलता है। और यहाँ पर गाइस काफ़ी बड़े लुक इस बाइक की प्रोवाइड की गई है। और यहाँ पर कुछ इस तरह का क्लिप ऑन हैंडल बार इस बाइक में प्रोवाइड किया गया है। बाकी बात करें सीट के बारे में तो यहाँ पर स्प्लिट सीट इस बाइक में दी गई है। तो यहाँ पर जो सीट है वो काफ़ी सॉफ्ट है और यहाँ पर राइडर के लिए ये वाली जो सीट है वो सही है, बट यहाँ पर पिलियन राइडर को थोड़ी बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। और यहाँ पर पिलियन की सपोर्ट के लिए आपको ग्रैब रेल देखने को मिलती है। और अगर बात करें इस बाइक की रेयर लुक के बारे में तो कुछ इस तरह की इस बाइक की रेयर लुक है। यहाँ पर गाइस आपको रेयर में एलईडी टेल लाइट देखने को मिलती है और कुछ इस तरह के इंडिकेटर आपको उस बाइक के अंदर देखने को मिल जाते हैं। बाकी यहाँ पर आपको नीचे नंबर प्लेट को लगाने के लिए स्पेस दी गई है। और यहाँ पर बात करें गाइस एग्जॉस्ट के बारे में तो यहाँ पर गाइस आपको डबल बैरल एग्जॉस्ट इस बाइक में देखने को मिलता है। और यहाँ पर एग्जॉस्ट में गाइस क्रोम फिनिश दी गई है, जिससे अगेन इस बाइक का जो लुक है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हो जाता है। यहाँ पर बात करें इस बाइक के रेयर सस्पेंशन सेटअप के बारे में तो यहाँ पर गाइस आपको रेयर में स्विंग आर्म सस्पेंशन देखने को मिलते हैं। और यहाँ पर बात करें इस बाइक के फ्रेम के बारे में तो उस बाइक का जो फ्रेम है वो डायमंड फ्रेम डिज़ाइन के ऊपर बेस्ड है। और वहीं अगर बात करें इस बाइक के रेयर ब्रेक्स के बारे में तो यहाँ पर आपको उस बाइक के रेयर में 240 mm की डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर गाइस आपको रेयर में एबीएस देखने को नहीं मिलता। और यहाँ पर बात की जाए इस बाइक के रेयर टायर के बारे में तो यहाँ पर आपको उस बाइक के रेयर में 140 mm सेक्शन का टायर देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर जो फ्रंट और रेयर टायर का साइज़ है वो आपको देखने को मिलता है 17 इंचेस का। इसके अलावा अगर बात करें इस बाइक के डायमेंशन के बारे में तो जो भी इस बाइक के डायमेंशन है वो गाइस आप अपनी स्क्रीन के ऊपर अभी देख रहे होंगे।
It's not a game. It's a rich.
तो गाइस आपको ये वाली बाइक कैसी लग रही है तो ये तो आपको हमें प्लीज comment करके बताना है। और गाइस अगर आप इस बाइक को परचेज कर रहे हो तो ये चीज आप हमारे साथ प्लीज comment में शेयर कीजिएगा। और अगर आप इस बाइक को परचेज करना चाहते हो तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शोरूम की सारी डिटेल प्रोवाइड करा रहा हूँ, तो वहां पर जाके आप उनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। बाकी यहाँ पर गाइस अगर आप ये वाली बाइक परचेज करते हो तो आपको दो साल और तीस हजार किलोमीटर की वारंटी इस बाइक के साथ देखने को मिलती है। तो गाइस अगर इस बीच में आपकी बाइक में कोई भी दिक्कत आती है तो शोरूम वाले आपको जो बाइक है वो फ्री में रिपेयर करके देंगे। तो गाइस अगर आपका इस वीडियो को रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन है तो आप हमसे जरूर comment करके पूछिएगा। और अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना और इस चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चले गाइस आपसे बहुत ही जल्द मिलेंगे नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।